दोस्तों, मैं हूं मुकेश और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल big Jankari. आज की इस वीडियो में मैं आपको Post office के Saving Account के डिटेल के बारे में बताऊंगा। बहुत सारे लोगों का कमेंट आता था कि सर अगर हम Post office में Saving Account ओपन करते हैं तो हमें क्या-क्या मिलता है, क्या हमें इंस्टेंट चेकबुक की फैसिलिटी मिल जाती है, क्या हम Saving Account ओपन करने के बाद एटीएम कार्ड ले सकते हैं कि नहीं, या फिर इंटरनेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग एक्टिवेट करने के लिए कितना टाइम लगता है। तो सारी इस वीडियो में जानकारी दूंगा। साथ ही CIF I'd के बारे में भी बताऊंगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण रहता है आपको इंटरनेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग को एक्टिवेट करने के लिए। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखेगा। Passbook के बारे में भी बताऊंगा कि Passbook में आपको क्या-क्या डिटेल्स मिलती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं ये है Post office की Saving Account. जब भी आप Post office में Saving Account का फॉर्म फिलअप करके देंगे तो आपको सेम डे या नेक्स्ट डे इस प्रकार की Passbook दी जाएगी। अगर आपका Post office कंप्यूटराइज्ड है, सीबीएस है, तो आपको ये कंप्यूटराइज्ड Passbook मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार की डिटेल्स इसमें मेंशन रहती है। यहाँ आपका Post office का नाम लिखा रहता है। सेकंड में आप देख सकते हैं savings bank general with cheque book. तो ये जैसे कि चेकबुक के साथ है तो यहाँ विथ चेकबुक या फिर विदाउट चेकबुक का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। थर्ड में आप देख सकते हैं account number आपको दिया जाता है। अगर आप अभी जनवरी के बाद, जनवरी 2021 के बाद आपने अकाउंट ओपन किया है तो आपको 12 डिजिट का account number देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पर आप नेम ऑफ द डिपॉजिटर देख सकते हैं। अगर आपका सिंगल अकाउंट है तो आपका यहाँ सिंग-, यहाँ सिंगल नाम रहेगा और CIF I'd जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप फ्यूचर में इन्वेस्टमेंट जब भी करते हैं तो आपको CIF I'd की रिक्वायरमेंट रहती है। साथ ही मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग को एक्टिवेट करने के लिए या फिर उसका जो यूज़र नेम होता है वो ये CIF I'd होती है जिसको कि कस्टमर आईडी कहते हैं। तो यह है, ये आईडी आपको यूज़ करनी है। अगर ये जॉइंट अकाउंट होता तो यहाँ पर सेकंड होल्डर का भी नाम होता और उसकी भी CIF I'd यहाँ आपको देखने को मिलती है। अब बात कर लेते हैं इसके पॉइंट के बारे में। एड्रेस यहाँ पर है, जो एड्रेस पूरा जो फुल एड्रेस है यहाँ पर मेंशन रहता है। साथ ही आप देख सकते हैं फिर उसके बाद अकाउंट ओपन डेट, तो जिस तारीख में आपने अकाउंट ओपन किया था वो डेट यहाँ पर मेंशन रहता है। अ, उसके बाद मोड ऑफ ऑपरेशन, यानी कि यहाँ पर आपको सिंगल देखने को मिलेगा। अगर ये सिंगल अकाउंट है, जैसे कि ये सिंगल अकाउंट है तो यहाँ पर सिंगल है, या फिर अगर जॉइंट रहेगा ए तो जॉइंट ए या फिर जॉइंट बी, उस प्रकार से मेंशन रहता है। डेट ऑफ बर्थ जो है एक होल्डर, फर्स्ट होल्डर की ही मेंशन रहती है। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं नॉमिनेशन रजिस्टर्ड, तो यहाँ पर नॉमिनी वाई है यानी कि रजिस्टर्ड है यस, और अगर एन होता तो नो होता। जैसे कि ये सिंगल अकाउंट है तो इसमें नॉमिनी बहुत ही मैंडेटरी है, और अगर ये जॉइंट अकाउंट भी होता तो भी अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जॉइंट अकाउंट में भी नॉमिनी मैंडेटरी कर दिया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं। और जैसे कि Saving Account है तो यहाँ एजेंट आईडी कोई भी नहीं है। अगर ये कोई दूसरी स्कीम होती तो आपको यहाँ पर एजेंट आईडी भी देखने को मिलती। Signature of the post master जो है सिग्नेचर यहाँ पर मेंशन किया गया है। अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं तीस नौ दो हज़ार इक्कीस को ये अकाउंट कैश के द्वारा खोला गया है। हज़ार रुपये डिपॉजिट है इस अकाउंट के अंदर में। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आपका Saving Account जब आप ओपन करते हैं तो आपको ये Saving Account की Passbook मिल जाती है।
अब यहाँ पर मैं बताता हूँ कि बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन रहता है कि सर Saving Account के तुरंत बाद हमें चेकबुक मिल जाती है। तो जैसे कि मैंने आपको दिखाया, ये तीस सितंबर को खुली और उसी के दो दिन के बाद ही ये चेकबुक आपको तुरंत मिल जाती है। ध्यान में आपको ये रखना है, ये चेकबुक आप तब तक यूज़ नहीं कर सकते जब तक आपका सिग्नेचर अपडेट नहीं हो जाता है Post office के सिस्टम में, क्योंकि अगर आप कहीं पर इस चेक का यूज़ करते हैं आउटसाइड में किसी कस्टमर पार्टी को देते हैं या फिर कहीं प्रीमियम देते हैं तो सिग्नेचर अगर अपलोड नहीं होगा तो आपका चेक रिटर्न हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है, आप सिर्फ Post office के इन्वेस्टमेंट के लिए इस चेक का उपयोग कर सकते हैं। एटीएम कार्ड की अगर बात बताऊँ तो एटीएम कार्ड भी आपको इंस्टेंट मिल जाता है। Saving Account खोलने के बाद आप एटीएम को ले सकते हैं। एटीएम के लिए आपको एक अलग से फॉर्म देना होता है। चेकबुक के लिए आपको कोई फॉर्म देने की जरूरत नहीं। अगर आप तुरंत अकाउंट खोलने के बाद ले रहे हैं तो आपको एटीएम चेकबुक के लिए फॉर्म नहीं देना होता है, बट एटीएम के लिए फॉर्म देना होता है। फॉर्म किस प्रकार का है मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। Post office savings bank, ATM का card, internet, mobile, SMS banking, ये इस प्रकार का फॉर्म है। तो आप यहाँ पर आपको जो चाहिए इंस्टेंट एटीएम कार्ड अगर चाहिए तो ये तुरंत आपको दे दिया जाता है। और अगर आपको अपना नाम का पर्सनल एटीएम कार्ड चाहिए तो वो उस कार्ड पे नाम प्रिंट होकर आएगा, जो जिसमें कि थोड़ा टाइम लगता है, बट इंस्टेंट अगर आपको चाहिए तो आप तुरंत ले सकते हैं। साथ ही इसी फॉर्म में आप इंटरनेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग की सुविधा ले सकते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं इंटरनेट बैंकिंग का ऑप्शन दिया गया है, बट मैं आपको रेकमेंड करूंगा अगर आप इंटरनेट बैंकिंग लेते हैं तो इंटरनेट और मोबाइल बैंकिंग दोनों ही आपको ले लीजिए, ताकि आपको फ्यूचर में इस फॉर्म की और आवश्यकता ना पड़े मोबाइल बैंकिंग लेने के लिए। और अगर आप चाहते हैं एसएमएस बैंकिंग के लिए तो यहाँ पर भी आप टिक कर सकते हैं और सिंपली आपको यहाँ पर एक सिग्नेचर करके ये सबमिट करना है। देने के बाद आपको एटीएम कार्ड तुरंत मिल जाएगा। कुछ इस प्रकार का एटीएम कार्ड है, तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। ये एटीएम कार्ड इस प्रकार का आपको मिलेगा, जिसमें कि नाम नहीं प्रिंट रहेगा क्योंकि इंस्टा एटीएम कार्ड है। यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर, ये कार्ड नंबर आ जाता है। साथ ही अगर पीछे सीसीवी नंबर भी रहता है, सिक्योरिटी के कारण मैंने हाइड कर दिया। और आपको यहाँ पर एक चीज़ देखना है, ये जो चिप है ये नया चिप कार्ड एटीएम कार्ड आ गया जिसमें कि चिप है। पहले जो एटीएम कार्ड था उसमें ये चिप नहीं रहता था। तो आपको आपके पास अगर बिना चिप वाला एटीएम कार्ड है तो आपको वो रिप्लेस करना होगा, वो आपका काम कार्ड कोई भी काम का नहीं आएगा। साथ ही अगर मैं चेकबुक की बात करूं तो ये भी नया चेकबुक है जो कि सीटीएस चेकबुक है। इस चेकबुक की खासियत ये है, यहाँ पर आपको वाटरमार्क मिल जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है सीटीएस चेकबुक। आप देख सकते हैं सीटीएस चेकबुक आपको दिख रहा होगा। तो ये जो चेकबुक है आप कहीं पर भी प्रीमियम दे सकते हैं, आपकी कोई भी इंश्योरेंस कंपनी में किसी पार्टी को या फ्रेंड को या कहीं पर भी आपको पेमेंट देना है, इलेक्ट्रिक बिल, टेलीफोन बिल, तो इस चेक का भी आप यूज़ कर सकते हैं। बैंक में भी आप डिपॉजिट कर सकते हैं। अगर आप अपने Post office से बैंक में पैसे को ट्रांसफर करना चाहते हैं तो इस चेक के माध्यम से भी आप अपने savings post office savings account से किसी भी बैंक अकाउंट में पैसे को ट्रांसफर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी जानकारी। उम्मीद करता हूँ कि मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे पाया हूँ कि Saving Account ओपन करने के बाद आपको चेकबुक भी मिल जाती है, इंस्टा एटीएम कार्ड भी मिल जाता है, साथ ही एटीएम और इंटरनेट मोबाइल बैंकिंग की भी सुविधा हो जाती है। एक और चीज़ मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, जैसे कि Saving Account बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, इसका आप एक डुप्लीकेट जेरोक्स करके हमेशा फाइल में रखिए। इन केस ऑफ अगर खो जाती है तो आपको डुप्लीकेट इशू करने की जरूरत पड़ेगी, इसलिए मैं आपको बोलूँगा इसके जो account number और CIF I'd है उसको नोट करके भी रखिएगा। अगर आपकी Passbook खो जाती है तो ये वाला एक फॉर्म है, मैं आपको बता देता हूँ, application for issue of duplicate passbook. तो इस प्रकार का फॉर्म यूज़ होता है। बहुत सारे व्यूअर्स का कमेंट आता है कि सर मेरी Passbook हो गई है और मुझे मिल नहीं रही है, तो इसके लिए मुझे क्या करना चाहिए। तो ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है, आप इस एप्लीकेशन फॉर्म का यूज़ करके डुप्लीकेट इशू कर सकते हैं, जो कि बहुत ही यूज़फुल होता है। इसके लिए आपको साठ रुपये का देना होगा, यानी कि पचास रुपये का आपका फीस लगती है, प्लस नौ रुपये जीएसटी, यानी कि फिफ्टी नाइन रुपीज़ आपको ये सबमिट करने होंगे। इसकी रिसिप्ट आप काट कर Post office में जमा कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये Saving Account किस प्रकार से खोला जाता है, इसके ऊपर एक मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई हुई है, उस वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उससे देखकर आप फॉर्म कैसे भरते हैं पूरा प्रोसेस के थ्रू बताया गया है, केवाईसी फॉर्म कैसे भरना है, क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं और कितने फोटो की रिक्वायरमेंट रहेगी। साथ ही एटीएम फॉर्म किस प्रकार से फिलअप किया जाता है, इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से इन वीडियोस को देख सकते हैं। और अगर आपका Post office में पहले से ही Saving Account है और आपने चेकबुक नहीं लिया हुआ है, तो चेकबुक अप्लाई करने के लिए कैसे एप्लीकेशन लिखते हैं, इसके ऊपर भी मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई हुई है, तो उस वीडियो को भी जरूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी ये इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्म जो यूजफुल इन्फॉर्मेशन मिल सके। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.